जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Thakur education centre में। चलिए शुरू करते हैं आज का एक नया टॉपिक, जिसमें हम भारतीय संविधान के अनुच 101 क्वेश्चनों को समझ रहे थे। उसका हमने पार्ट वन पहले ही आपको दे दिया है, ये दूसरा है पार्ट सेकंड, उसमें हमने 50 क्वेश्चन कर दिए थे, उसमें 50 से हम ऊपर के जो क्वेश्चन हैं उनको समझेंगे। अगर चैनल पर पहली बार हैं तो ईमानदारी से सब्सक्राइब अवश्य करें। चलिए शुरू करते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के प्रेस की स्वतंत्रता वर्णित है? मतलब संविधान के कौन से अनुच्छेद में प्रेस प्रेस की जो हमारी मीडिया है उसकी स्वतंत्रता वर्णित है, तो वो उस किसमें है? अनुच्छेद 19 का में प्रेस, प्रेस की स्वतंत्रता वर्णित है। भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? भारत का प्रथम नागरिक राष्ट्रपति को माना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन समझते हैं। अगला क्वेश्चन, हमारे संविधान में वर्णित मौलिक कर्तव्यों का संरक्षक कौन है? मतलब जो मौलिक कर्तव्य है उनका संरक्षक कौन है? उच्चतम न्यायालय है। उच्चतम न्यायालय व उच्च न्यायालय ये दोनों ही हमारे जो मौलिक अधिकार हैं उनके संरक्षक हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद की व्यवस्था की गई है? मतलब किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद की व्यवस्था की गई है? वो की गई है अनुच्छेद 52 में, मतलब अनुच्छेद बावन में राष्ट्रपति पद की व्यवस्था की गई है। चलिए अगला देखते हैं। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? तो जो संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार था वो बी एन राव को नियुक्त किया गया था। किसे? बी एन राव को नियुक्त किया गया था सलाहकार, संवैधानिक सलाहकार। दूसरा, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? अभी कितनी अनुसूचियां हैं? बारह। और जो लागू हुआ था मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? तो उसमें आठ अनुसूचियां थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। झंडा समिति के अध्यक्ष थे, मतलब जो झंडा समिति थी उसके अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी। राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवादों का निपटारा कौन करता है? मतलब जो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के जो चुनाव है उनमें कोई वाद विवाद हो जाए तो उसका निपटारा कौन करेगा? उसका निपटारा करेगा सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, उसका निपटारा कौन करेगा? सर्वोच्च न्यायालय करेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है? तो संविधान का संरक्षक कहा जाता है उच्चतम न्यायालय को संविधान का संरक्षक माना जाता है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? मतलब जैसे राष्ट्रपति पर महाभियोग लगा के उसे उसके पद से हटाया भी जा सकता है, तो उसका प्रावधान किससे लिया गया? उसका प्रावधान लिया गया है अमेरिका से। चलिए अगला देखते हैं, सुपर कैबिनेट किसे कहा जाता है? सुपर कैबिनेट किसे कहा जाता है? तो सुपर कैबिनेट कहा जाता है योजना आयोग को सुपर कैबिनेट कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन, संसद की जननी किस देश की संसद को कहा जाता है? जो संसद की जननी है वो किसे कहा जाता है? ब्रिटेन की संसद को संसद की जननी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में शिक्षा का अधिकार बताया गया है? संविधान के किस अनुच्छेद में शिक्षा का अधिकार? तो शिक्षा का अधिकार है अनुच्छेद 21 का में या 21 ए में, ठीक है, 21 ए में शिक्षा का अधिकार का बताया गया है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो जो धार्मिक स्वतंत्रता है उसका अधिकार अनुच्छेद 25 के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन, 6 से 14 वर्ष की आयु तक शिक्षा का अधिकार कैसा अधिकार कहलाता है? जो मतलब 6 से 14 वर्ष की बच्चों का जो शिक्षा का अधिकार है वो कैसा अधिकार कहलाता है? वो मूल अधिकार कहलाता है, ठीक है। किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में सर्वाधिक बार राष्ट्रपति शासन की घोषणा की गई? सबसे अधिक राष्ट्रपति शासन किसके काल में लगाया गया? तो वो इंदिरा गांधी के काल में लगाए गए थे। अगला क्वेश्चन, धन विधेयक किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? जो धन विधेयक है वो किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? वो अनुच्छेद 110 में उल्लेखित है कि धन विधेयक है। प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। मतलब प्रांतीय संविधान समिति कहने का मतलब जो प्रांतों को इकट्ठा करके उन्हें उस संविधान में एक संयुक्त राष्ट्र बनाना, भारत राष्ट्र बनाना, उसके लिए समिति अध्यक्ष कौन थे? वो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। इन्होंने ही सारी रियासतों को इकट्ठा करके हमारे भारत को एक संयुक्त राष्ट्र बनाया था। अगला, किस संशोधन द्वारा संपत्ति के मूल अधिकार को एक कानूनी अधिकार बनाया गया? मतलब किस संशोधन द्वारा? वो चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ उनासी में, उन्नीस सौ उनासी में बनाया गया था। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति। जो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है वो कौन होता है? उपराष्ट्रपति होते हैं। जो इस समय फिलहाल में राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? उस उपराष्ट्रपति होता है। चलिए अगला समझते हैं। अगला, भारत के किन राष्ट्रपतियों की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई? मतलब कौन कौन से जो राष्ट्रपति थे उनकी मृत्यु कार्यकाल के दौरान हुई, तो उनकी हुई डॉक्टर जाकिर हुसैन और फखरुद्दीन अली अहमद की मृत्यु कार्यकाल के दौरान हुई थी। अगला क्वेश्चन, राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रधान कौन होता है? तो राज्य की जो कार्यपालिका शक्ति का प्रधान कौन होता है? वो राज्यपाल होता है। चलिए अगला देखते हैं। अगला, संविधान के निर्माण के समय संविधान में कितनी अनुसूचियां थीं? कितनी अनुसूचियां थीं? आठ अनु-, अनुसूचियां थीं। संविधान सभा का अंतिम दिन कौन सा था जिस दिन संविधान सभा के सदस्यों के संविधान पर हस्ताक्षर किए गए, मतलब जिस दिन संविधान पर हस्ताक्षर किए गए तो या अंगीकृत किया गया था, तो वो 24 जनवरी 1950 को हमारा संविधान अंगीकृत किया गया था। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो भारतीय संविधान कैसी नागरिकता? एकल नागरिकता प्रदान करता है। प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किस स्थान पर किया था? जो पंचायती राज व्यवस्था वो नागौर के राजस्थान से शुरुआत की गई थी पंचायती राज व्यवस्था की। अगला क्वेश्चन, संविधान संशोधन प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? संविधान संशोधन की प्रक्रिया है वो दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति मुख्यमंत्री के सहयोग से राज्यपाल करता है। अगला क्वेश्चन, नए राज्य के गठन अथवा सीमा परिवर्तन का अधिकार किसे है? वो संसद को सीमा परिवर्तन का अधिकार है। भारत में लोकसभा किसके द्वारा भंग की जाती है? तो प्रधानमंत्री के परामर्श से राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा भंग की जाती है, जबकि राष्ट्र राज्यसभा एक स्थायी सदन है, वो भंग नहीं किया जाता है। अगला, भारतीय संविधान को का मेगा मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा भाग तीन को मौलिक अधिकार को कहा जाता है। धन विधेयक को संसद के किस सदन में पेश किया जाता है? तो धन विधेयक को लोकसभा में पेश किया जाता है। अगला क्वेश्चन, महाभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो महाभियोग की प्रक्रिया अनुच्छेद इकसठ में वर्णित है। भारत का उपराष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन, संसद की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो 13 मई उन्नीस सौ बावन को संसद की प्रथम बैठक हुई थी। कौन अपने पद की शपथ नहीं लेता है? तो अपने पद की शपथ कौन नहीं लेता है? लोकसभा अध्यक्ष अपने पद की शपथ नहीं लेता है। अगला क्वेश्चन, शोषण के विरुद्ध अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद तेईस और चौबीस के अंतर्गत आता है, मतलब शोषण के विरुद्ध अधिकार। भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? जो भारत में प्रथम आम चुनाव था वो कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में पहला चुनाव हुआ था। अगला क्वेश्चन, संपत्ति के अधिकार को किस संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया? वो चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा सन उन्नीस सौ उनासी में हटा दिया गया था। लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किसमें निहित है? तो लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा वो राज्य के नीति निदेशक तत्वों में निहित है। अगला क्वेश्चन, संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई? तो वो किससे ली गई? रूस से ली गई, मतलब फंडामेंटल ड्यूटीज को शामिल करने की। संविधान में मूल कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा के आधार पर किया गया था? तो वो स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था, स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर।
अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि होती है, का होती है पाँच वर्ष। राष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि पाँच वर्ष होती है। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जाता है? संसद के किसी भी सदन के द्वारा महाभियोग का जो आरोप है वो लगाया जा सकता है, लेकिन दोनों में पास होना जरूरी है। अगला क्वेश्चन, किस सूची में पंचायती राज व्यवस्था वर्णित है? तो ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज व्यवस्था वर्णित है। राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के द्वारा सदन की संयुक्त बैठक करता है? जो संयुक्त बैठक राष्ट्रपति करता है वो किस अनुच्छेद के द्वारा? अनुच्छेद 108 के द्वारा संयुक्त बैठक करता है। अगला क्वेश्चन, हम भारत के लोग जैसी शब्दावली का उल्लेख संविधान के कहाँ से लिया गया? मतलब जो हम भारत के लोग वाली जो शब्दावली है वो कहाँ से ली गई? वो प्रस्तावना में निहित है। न्यायिक समीक्षा की अवधारणा कहाँ से ली गई है? तो जो न्यायिक समीक्षा की अवधारणा है वो कहाँ से ली गई? अमेरिका से ली गई है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, राज्यसभा का कार्यकाल की अवधि कितनी होती है? राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है? वो छः वर्ष होता है। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्यों को निर्वृत होने की अवधि क्या है? मतलब दो वर्ष बाद जो एक तिहाई सदस्य हैं वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं और उनका दोबारा चुनाव होता है। और ये इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, अवशिष्ट शक्तियों को केंद्र को सौंपने का लक्षण लिया गया है। तो अवशिष्ट शक्तियों को केंद्र को सौंपने का लक्षण लिया गया है वो कनाडा के संविधान से लिया गया है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ईमानदारी से, और लाइक करें, शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।